जय भोलेनाथ, आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में आप जानने वाले हैं वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाले प्रदोष व्रत के बारे में। प्रदोष व्रत कब रखा जाएगा, त्रयोदशी तिथि कब से कब तक रहेगी, इस दिन प्रदोष काल का समय कब से कब तक रहेगा, प्रदोष व्रत के नियमों के बारे में भी आप जानेंगे और आप जानेंगे अगर त्रयोदशी तिथि दो दिन तक होती है तो ऐसे में किस तिथि को आपको व्रत रखना सबसे ज्यादा उत्तम रहेगा, किस तिथि का प्रदोष व्रत मान्य रहेगा। पहले जान लेते हैं तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। तेरह मई शुक्रवार के दिन शुक्र प्रदोष व्रत है और इसी दिन व्रत भी रखा जाएगा। साथ ही इस दिन द्वादशी तिथि भी है जिस दिन एकादशी व्रत का पारण भी किया जाएगा। ऐसे में यदि आपने एकादशी का व्रत रखा है और आप प्रदोष व्रत भी रखना चाहते हैं या आपका शुक्रवार का व्रत भी है तो किस तरह से आपको ये व्रत रखना चाहिए इसकी जानकारी भी आपको मिलेगी। त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होगी तेरह मई शुक्रवार की शाम पांच बजकर अट्ठाईस मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी चौदह मई शनिवार की दोपहर तीन बजकर तेईस मिनट तक। तेरह मई शुक्रवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह पांच बजकर पचास मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर पचपन मिनट पर। प्रदोष व्रत के दिन जो पूजा है वो विशेष रूप से प्रदोष काल के समय की जाती है। तो प्रदोष काल का समय इस दिन रहेगा शाम छह बजकर दस मिनट से लेकर सात बजकर चालीस मिनट पर। प्रदोष काल के समय में ही भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। मान्यता है कि इस समय भगवान शिव रजत भवन में बड़ी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं और इस समय यदि कोई भक्त सच्चे मन से उनकी पूजा करता है, सच्चे मन से भगवान को पुकारता है तो वो उसकी जरूर सुनते हैं। शुक्र प्रदोष व्रत हर प्रकार के सुखों को प्रदान करने वाला है। भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त अपनी किसी भी मनोकामना पूर्ति के लिए इस व्रत को रख सकते हैं, किसी भी समस्या के निवारण के लिए इस व्रत को रख सकते हैं। खास तौर पर दाम्पत्य जीवन को सुखद बनाने के लिए या विवाह संबंधी बाधाओं को दूर करने के लिए शुक्र प्रदोष व्रत रखा जाता है। ऐसे में सबसे पहले तो ये जान लीजिए, अगर आपका कोई और व्रत भी शुक्रवार के दिन है, जैसे बहुत से लोग वैभव लक्ष्मी का व्रत रखते हैं या अगर आपने एकादशी का व्रत रखा है और आप प्रदोष व्रत भी रखना चाहते हैं, तो देखिए आपको सुबह की जो पूजा है पहले आपने जिसका व्रत रखा है, जैसे सपोज आपने एकादशी का व्रत रखा है तो आप द्वादशी तिथि के दिन विधि विधान से पहले तो द्वादशी तिथि की पूजा करेंगे, क्योंकि आपको एकादशी व्रत का पारण भी करना है और दान की सामग्री भी किसी योग्य व्यक्ति को देनी है। तो भगवान श्री हरि की पूजा करें, माँ लक्ष्मी जी की पूजा विधि विधान से करें, भगवान को शुद्ध सात्विक भोजन का या फलों का या मिठाई का भोग आप लगाएं, तुलसी दल जरूर अर्पित करें। फिर अगर आपने प्रदोष व्रत रखना है तो भगवान शिव और माँ पार्वती के साथ साथ पूरे शिव परिवार की पूजा करें और हाथ में जल या पुष्प लेकर प्रदोष व्रत रखने का भी संकल्प लें। अगर आपने शुक्रवार का व्रत रखना है, शुक्रवार का व्रत यानी कि माँ लक्ष्मी जी का या वैभव लक्ष्मी जी का, जो भी आप संतोषी माता का व्रत रखते हैं, अगर आपका ये व्रत भी आज के दिन है तो आप सबसे पहले अपने जो भी व्रत है उसकी भी पूजा करें और प्रदोष व्रत की पूजा भी सुबह के समय करें। खास तौर पर जो प्रदोष व्रत की पूजा है वो प्रदोष काल के समय की जाती है। प्रदोष काल के समय भगवान शिव की पूजा विधि विधान से इसलिए की जाती है ताकि आपकी जो भी अभीष्ट मनोकामना है वो पूर्ण हो सके। इसके लिए आप चाहें तो आसपास के शिव मंदिर में जाकर पूजा कर सकते हैं। इस दिन शिवलिंग का अभिषेक करना बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है। ऐसे में देखिए, सुबह के समय आप कोई भी मौसमी फल खाकर अपना व्रत भी खोल सकते हैं और अपना दूसरा व्रत भी प्रारंभ कर सकते हैं। अगर आपने प्रदोष व्रत रखना है तो भी आप सुबह के समय यदि द्वादशी तिथि का पारण आपको करना है तो आप केवल तुलसी दल और जल के साथ भी अपना व्रत खोल सकते हैं। कोई भी फल उसे पहले भगवान को भोग लगाइए और खुद भी ग्रहण करके व्रत खोल सकते हैं और प्रदोष व्रत भी रख सकते हैं। आज के दिन भगवान शिव को भांग, धतूरा, बेलपत्र के साथ साथ गंगा जल जरूर अर्पित करना चाहिए। इनमें से जो भी सामग्री आपको मिल जाए उसे आप भगवान को सच्चे मन से अर्पित करें। हालांकि भगवान शिव तो केवल एक लोटा गंगा जल से ही बड़ी आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि भगवान अपने भक्तों के भाव देखते हैं, अभाव नहीं देखते। आपने जो भी पूजन सामग्री कम या अधिक चढ़ाई हो उसके लिए आप पूजा करते समय क्षमा याचना जरूर करें। दिन भर व्रत रखें और शाम को प्रदोष काल के समय उससे पहले आप स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अपने घर में या तो आप शिवलिंग की पूजा करें या जो भी तस्वीर या प्रतिमा आपके पास है भगवान शिव की, पूरे शिव परिवार की, उनकी पूजा करें या आसपास के शिव मंदिर में जाकर पूजा करें। आज के दिन अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो उसकी पूर्ति के लिए आटे के कम से कम आप दो दीपक शिव मंदिर में जरूर जलाकर आए, या आप अपने आसपास जो भी बेल वृक्ष है वहां पर भी इस दीपक को रख सकते हैं और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए भगवान से प्रार्थना जरूर करें। भगवान शिव के साथ साथ माँ पार्वती की पूजा करें। माँ को आज के दिन आप सिंदूर अर्पित करें, आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी, विवाह संबंधी जो भी बाधा है वो दूर होगी। आज के दिन आप भगवान शिव और माँ पार्वती का गठबंधन भी कर सकते हैं। ऐसा करने से विवाह में कोई अड़चन आ रही हो, विवाह में देरी हो रही हो, या रिश्ता बार बार होकर टूट जाता हो, या दाम्पत्य जीवन में बहुत कड़वाहट हो गई हो, पति पत्नी में आए दिन बहुत ज्यादा झगड़े होते हो, तो आप सच्चे मन से माँ पार्वती का और भगवान शिव का गठबंधन करें। चुनरी से या कलावे से आप गठबंधन करें, जैसे कि फेरों के समय गांठ लगाई जाती है, और उसे माँ पार्वती और भगवान शिव के चरणों में आप रख दीजिए। फिर आपको विधिवत पूजा करनी है, मंत्रों का जाप करना है, शुक्र प्रदोष व्रत की कथा पढ़नी या सुननी है और फिर मंत्रों के जाप के साथ ही आपको आरती करनी है और शाम के समय अखंडित चावल भगवान शिव को अर्पित करने हैं। हरे मूंग अर्पित करने चाहिए। हर प्रदोष व्रत में हरे मूंग आप अर्पित भी करें और दान भी करें, क्योंकि प्रदोष व्रत है, नमक का सेवन नहीं किया जाता है। ऐसे में अखंडित चावल यानी कि साबुत चावल से बनी खीर का भोग भगवान को लगाएं और इसी को आप प्रसाद रूप में खुद भी ग्रहण करके व्रत खोल सकते हैं। हालांकि बहुत से लोग प्रदोष व्रत का पारण अगले दिन करते हैं, यानी कि अगले दिन सूर्योदय के बाद करते हैं। तो ऐसे में यदि आप अन्न ग्रहण नहीं करना चाहते हैं प्रदोष व्रत के दिन, तो आप फिर ऐसे में कोई भी फल या मिठाई खा सकते हैं या जूस वगैरह आप रात के समय ले सकते हैं और अगले दिन आप अखंडित चावल से बनी खीर का भोग भगवान को लगाएं।
मीठे का ही भोग भगवान को लगाया जाता है। अगर आप नमक से बने भोजन का भोग भी लगाना चाहते हैं तो ध्यान रखना है शुद्ध सात्विक भोजन ही हो। हालांकि जहां तक मुझे लगता है जो भी लोग व्रत रखते हैं उन्हें इस बात का अच्छे से पता होता है कि लहसुन प्याज से बने भोजन का भोग भगवान को कभी भी नहीं लगाया जाता है। आने वाली वीडियो में आप प्रदोष व्रत की संपूर्ण पूजा विधि, विशेष मंत्रों के साथ साथ व्रत की कथा के बारे में भी जानेंगे। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।